नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? बढ़िया। चलिए, आप सभी भी बहुत अच्छे हैं और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज मैं आपके सामने एक नई कविता लेकर आई हूँ। सुनना चाहेंगे बच्चों उस कविता को? तो उस कविता का शीर्षक जो है वह है हम पंछी उन्मुक्त गगन के। पंछी अर्थात पक्षी। क्या आपने पक्षी देखा है आप सभी ने? तो बच्चों, आपने पक्षियों को कहाँ कहाँ देखा है? अच्छा, आसमान में उड़ते हुए और पेड़ में बैठे हुए और और कहाँ देखा है आपने? आपने पिंजरे में बंद पंछी भी देखा है। तो चलिए बच्चों, आज हम पाठ दस हम पंछी उन्मुक्त गगन के, जिसे कि डॉक्टर शिवमंगल सिंह सुमन जी के द्वारा लिखा गया है, उस कविता को हम वाचन करते हैं। उसके माध्यम से हम पिंजरे में बंद पंछियों की जो व्यथा है, उनकी जो व्याकुलता है, उनकी जो पीड़ा है, उसको हम यहाँ पर देखेंगे कि परतंत्रता और बंधन जो है किसी भी रूप में सुखदाई नहीं है। इस कविता में परतंत्रता की पीड़ा व पिंजरे में बंद जो पंछी है उसके उद्देश्यहीन जीवन का चित्रण इसमें किया गया है। तो इस प्रकार से डॉक्टर शिवमंगल सिंह सुमन जी ने मनुष्य जीवन का यहाँ पर चित्रण किया है कि हमारे जीवन में स्वतंत्रता का कितना महत्व होता है। आइए बच्चों, अब हम कविता का वाचन करते हैं। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजर बदना गा पाएंगे, कनक तिलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। तो चलिए बच्चों, अब हम इसका अर्थ जानने से पहले अपरिचित शब्द जान लेते हैं। पंछी, पंछी अर्थात पक्षी, उन्मुक्त, उन्मुक्त अर्थात स्वतंत्र, गगन आकाश, पिंजरबद्ध पिंजरे में बंद, पुलकित प्रसन्न। तो बच्चों, यहाँ पर आ, कवि जो है पंछी के माध्यम से हमें यह बताना चाह रहे हैं कि जो पंछी है वो कह रहे हैं कि हम उन्मुक्त गगन में स्वतंत्र रूप से उड़ने वाले पक्षी हैं और अभी हम जो है पिंजरे में कैद हो चुके हैं, बंद हो चुके हैं। तो हम पिंजरे में बंद होकर स्वतंत्र रूप से हम मीठे गान, मीठे गीत नहीं गा पाएंगे। कनक तिलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। अभी हम जो है पिंजरे में बंद हो चुके हैं और जब हम प्रसन्नचित होकर खुशी से गीत गाएंगे तो ये जो कनक तीलियां हैं, जो सोने के पिंजरे की जो तीलियां बनी हुई है, उसके अंदर जब हम हमारे पंख फड़फड़ाएंगे, जब हम उड़ने का प्रयास करेंगे तो वह क्या हो जाएगा, उसमें टकराकर वह टूट जाएगा।
चलिए बच्चों, अगले कविता की पंक्तियों की ओर चलते हैं। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी, कनक कटोरी की मैदा से। अपरिचित शब्द देखते हैं बच्चों। निबोरी आपने देखा है, निबोरी किसे कहते जानते हैं? निबोरी अर्थात नीम का फल, जिसे आपने सभी ने देखा होगा। कटुक कड़वा और कनक कटोरी अर्थात सोने के बर्तन। तो यहाँ पर जो कवि है वह पंछी के माध्यम से हमें बताना चाह रहे हैं कि पक्षी ये कह रहे हैं कि हम जो है हमेशा से बहता हुआ जल, नदियों का जो बहता हुआ जल है उसे पीने वाले पक्षी हैं। और हम यहाँ पर क्या हो गए हैं अभी पिंजरे के अंदर, सोने के पिंजरे के अंदर हम कैद हो चुके हैं, बंधन युक्त हम बंधन में बन चुके हैं। तो हम यहाँ पर अपनी प्यास, अपनी भूख को नहीं मिटा पाएँगे। इससे अच्छा तो ये है कि हम स्वतंत्र रहकर जो कड़वे नीम है, निबोरी का जो फल है उसको खा लेते कनक कटोरी की मैदा की अपेक्षा। जो कनक कटोरी की जो मैदा है वो एक गुलामी के समान है। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। चलिए बच्चों, अपरिचित शब्द देख लेते हैं कुछ। स्वर्ण श्रृंखला, स्वर्ण श्रृंखला अर्थात सोने की जंजीर, फुनगी अंतिम सिरा और तरु किसे कहेंगे? पेड़ को। तो यहाँ पर जो कवि है वह पंछी की जो व्याकुलता है, पीड़ा है और उसके जो सपने हैं तो उन्होंने पहले देखे थे, उसका वर्णन यहाँ पर किया है। तो जो पंछी हैं वो स्वर्ण श्रृंखला यानी सोने के पिंजरे में बंद गए हैं, उसमें वो कैद हो गए हैं और वो यहाँ पर हमें बता रहे हैं कि हम इसके अंदर कैद होने के बाद स्वतंत्र रूप से उड़ नहीं पा रहे हैं, इसलिए हम जो है अपनी जो प्राकृतिक उड़ने की हमारी जो गति है, हमारी जो उड़ान है, चाल है, वो सारी चीज़ें हम भूल चुके हैं और बस हम यहाँ पर सपने ही देख पा रहे हैं। हम जो है वृक्ष के सबसे ऊपरी सिरे पर, फुनगी पर, वहाँ पर हम झूला झूला करते थे, वह अब बस हमारे लिए एक सपने की तरह ही हो गया है, क्योंकि हम यहाँ पर स्वतंत्र रूप से उड़ नहीं पा रहे हैं, हम सोने के जो पिंजरे हैं उसमें कैद हो गए हैं। ऐसे थे अरमान की उड़ते, नील गगन की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल, चुगते तारक अनार के दाने। अपरिचित शब्द देखते हैं बच्चों। गगन, गगन किसे कहेंगे? आसमान। अरमान इच्छा, तारक किसे कहेंगे? तारे और सीमा हद। तो यहाँ पर कवि जो है वह पंछियों के कुछ अरमान थे, उसे यहाँ पर उन्होंने इस कविता की पंक्तियों के माध्यम से हमें बताया है कि पक्षी ये कह रहे हैं कि हमारे अरमान कैसे थे, नील गगन में उस सीमा तक, उस हद तक उड़ने का, स्वतंत्र रूप से उड़ान भरने का था। और हम और क्या करना चाहते थे? हम जो हमारे लाल जो है सूर्य के किरण रूपी जो हमारी चोंच है उसे खोलकर हम तारे रूपी अनार के दाने को जो है हम चुगना चाहते थे और नील गगन में, आसमान में हम उस सीमा तक स्वतंत्र रूप से उड़ना चाहते थे। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। अपरिचित शब्द देख लेते हैं। सीमा, हद, क्षितिज वह स्थान जहाँ पर धरती और आसमान मिलते हुए दिखाई दे। होड़ा होड़ी बराबरी करना। तो यहाँ पर जो है कवि जो है पंछी के माध्यम से हमें ये बताना चाह रहे हैं कि पंछी ये कह रहे हैं कि हम उस सीमाहीन क्षितिज तक जाना चाहते हैं जो हमारी मंजिल है, और हमारी आपस में ही होड़ा होड़ी, आपस में ही हमारी क्या होती है, वहाँ पर एक प्रतिस्पर्धा होती है, बराबरी करने की होती है। या तो हम क्षितिज तक वहाँ तक पहुँच जाते हैं और वहाँ पर हमारा मिलन हो जाता है, या यदि हम उड़ते उड़ते हम थक भी जाते हैं, यदि हमारी साँसें भी टूट जाती है और हमारी मृत्यु भी हो जाती है, तो हमें इसका कोई भी गम नहीं है। नीड़ ना दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। अपरिचित शब्द विघ्न बाधा, आश्रय सहारा, आकुल व्याकुल, टहनी पतली शाखा और नीड़ घोंसला। तो यहाँ पर जो है पंछी कह रहे हैं, मनुष्य से कुछ प्रार्थना कर रहे हैं। क्या प्रार्थना कर रहे हैं पंछी? कि चाहे तो हमें घोंसला मत दो, हमारी जो टहनी है, जो शाखाएं हैं उसे भी छीन लो, हमारा जो आश्रय स्थल है उस सभी को क्या कर दो, छिन्न भिन्न कर लो, हमसे ले लो, लेकिन हमें उड़ने के लिए, स्वतंत्र रूप से उड़ने के लिए जो पंख दिए हैं उस उड़ान में हमारे सामने बाधा मत बनो। तो बच्चों, आप सभी ने ये जाना हम पंछी उन्मुक्त गगन कविता के माध्यम से कि किस तरह से आ, जो पंछी है वो एक सोने के पिंजरे के अंदर कैद हो गए थे और उनके सभी साधन सुविधाएँ उनको उपलब्ध कराए जाने के बाद भी जो पंछियों को जो है उनको परतंत्रता बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो वो तो एक पक्षी हैं और हम एक मनुष्य हैं और हम चैतन्यशील प्राणी हैं। तो बच्चों, हमें भी हमेशा यह प्रयास करना चाहिए कि कम साधन सुविधाओं में भी हम अपना जीवन जो है वो व्यतीत करें, ना कि हम दूसरों के ऊपर निर्भर रहकर अधिक आवश्यकताओं की चीज़ के लिए हम गुलामी की ज़िंदगी जीने के लिए मजबूर रहें। चलिए बच्चों, बोध प्रश्न की ओर आते हैं।
पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन कौन सी इच्छाएँ पूरी करना चाहते हैं, बताइए बच्चों। चलिए मैं बताती हूँ। पक्षी उन्मुक्त रहकर पेड़ के ऊपरी हिस्से पर झूला झूलना चाहते हैं, आसमान पर स्वतंत्र रूप से विचरण करना चाहते हैं, नदियों का बहता हुआ जल पीना चाहते हैं और प्रकृति का वह आनंद लेना चाहते हैं। नीम का जो कड़वा निबोरी है उसे वह खाना चाहते हैं, चाहे इसके लिए उन्हें अपने प्राण ही गंवाने क्यों ना पड़े। अगला प्रश्न है बच्चों, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले से कवि का क्या आशय है? चलिए मैं बताती हूँ कि स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले से कवि का आशय है कि सोने के पिंजरे में बंधन युक्त बंध जाने के कारण, उनमें जंजीरें पड़ जाने के कारण वह जो अपनी गति है उड़ने की, उनकी जो चाल है, उसे वह क्या हो चुके हैं, सब कुछ वह भूल चुके हैं। अगला बहुत प्रश्न है बच्चों, उन्मुक्त गगन के पक्षी से क्या आशय है? उन्मुक्त गगन के पक्षी से कवि का आशय है आसमान में स्वतंत्र रूप से विचरण करने वाले पक्षी से, जो कि अभी सोने के पिंजरे में कैद हैं। चलिए बच्चों, अब हम चलते हैं पर्यायवाची शब्द की ओर। बच्चों, आपने पूर्व के पाठों में पर्यायवाची शब्द देखा होगा और अब तक आपकी समझ पर्यायवाची शब्द पर बन चुकी होगी। समान अर्थ वाले जो शब्द होते हैं उसे पर्यायवाची शब्द कहते हैं। तो आज हम यहाँ पर पर्यायवाची शब्द हम कुछ एक दूसरे रूप में देखेंगे। कुछ पर्यायवाची शब्द दिए हुए हैं कुछ शब्दों के, उनमें कोई एक शब्द जो है वहाँ पर गलत है, उस शब्द को हमको क्या करना है, छांटना है, अलग करना है। चलिए बच्चों देखिए, गगन, तो इसका पर्यायवाची शब्द दिया हुआ है अंबर, नम, अनन्य, आसमान। अब इसमें से बताइए बच्चों, कौन सा जो शब्द है वह गगन का पर्यायवाची शब्द नहीं है? प्रयास कीजिए बच्चों, बताइए। अच्छा, बहुत बढ़िया। तो इसमें जो अनन्य शब्द है वह गगन का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अगला है किरण, उसका पर्यायवाची शब्द यहाँ पर है कर, रश्मि, पद्म, अंशु। अब इसमें से कोई एक जो शब्द है वह किरण शब्द का पर्यायवाची नहीं है, उसे अब बताइए कौन सा है? पद्म। बहुत बढ़िया। आश्रय, देखते हैं इसका क्या पर्यायवाची शब्द दिया हुआ है, सहारा, आधार, अवसान, अवलंबन। अब बताइए बच्चों, इसमें से कोई एक ऐसा शब्द है जो आश्रय शब्द का पर्यायवाची नहीं है, वह कौन सा शब्द है? अवसान। चलिए नीड़, देखते हैं नीड़ का पर्यायवाची शब्द क्या किया है, घोंसला, मान, उद्यम। बताइए बच्चों, ऐसा कौन सा शब्द है इसमें से, तीनों में से कोई एक जो नीड़ शब्द का पर्यायवाची नहीं है, तो वह है उद्यम। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं पर्यायवाची शब्द।
पंख। पंख का पर्यायवाची यहाँ पर दिया हुआ है पर, डेने, परंतु। तो इसमें से ऐसा कौन सा शब्द है जो पंख का पर्यायवाची नहीं है? परंतु। अगला है जल, वारी, अंबु, वारिधि, नील। तो इसमें से जो वारिधि शब्द है वह जल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अगला है वृक्ष, पादप, दारू, दरख्त, दोलन। तो बताइए बच्चों, इसमें से कौन सा शब्द वृक्ष का पर्यायवाची शब्द नहीं है? दोलन। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। अगला देखते हैं आसमान, आकाश, अनिल, व्योम, अंबर। तो बताइए बच्चों, इसमें से आसमान का एक पर्यायवाची शब्द नहीं है जो कि गलत है, कौन सा है? अनिल। अगला देखते हैं कनक। कनक का पर्यायवाची है राकेश, स्वर्ण, सोना, धतूरा, ये दिया हुआ है। अब इसमें से कोई एक जो शब्द है वो कनक का पर्यायवाची नहीं है, जो गलत है, उसे हमको ढूंढना है। बताइए जल्दी, कौन सा आएगा शब्द? राकेश। बहुत बढ़िया। अगला है पंछी। इसका पर्यायवाची शब्द दिया है खग, पक्ष, पखेरु, पंछी। तो बताइए इसमें से कौन सा पर्यायवाची एक शब्द गलत है? पक्ष। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। अब हम योजक चिन्ह की ओर चलते हैं। बच्चों, आपने कोई भी कविता या कहानी पढ़ते समय देखा होगा कि किन्हीं दो शब्दों के बीच में जो है एक छोटा सा चिन्ह लगा रहता है, जिसे हम कहते हैं योजक चिन्ह। तो दो शब्दों को, उपवाक्यों को, पदों को जोड़ने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। देखते हैं हम उदाहरण में कनक तीलियों। तो जो कनक तीलियों के बीच में जो है एक छोटा सा चिन्ह लगा है, वही क्या है? योजक चिन्ह। और भी जो शब्द आए हैं इस कविता में उसे हम देखते हैं। छिन्न भिन्न, नील गगन, भूखे प्यासे, स्वर्ण श्रृंखला, कनक कटोरी, होड़ा होड़ी, तारक अनार। चलिए अब हम चलते हैं इस कविता में कुछ अलंकार आए हैं उसे हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि अलंकार किसे कहते हैं। बच्चों, आप जानते हैं अलंकार किसे कहते हैं? चलिए मैं बताती हूँ आपको। अलंकार का शाब्दिक अर्थ होता है बच्चों आभूषण या जेवर जो अलंकृत करे। बच्चों, आप अपने आप को सुंदर बनाने के लिए, जो महिलाएं हैं, स्त्रियां हैं, अपने आप को सुंदर बनाने के लिए आभूषण या जेवर धारण करती है ना, जिससे वो कुछ अलग दिखती हैं, है ना। तो उसी प्रकार से काव्य की या किसी कविता की, कहानी की, उपन्यास की जो सुंदरता बढ़ाने वाले जो तत्व होते हैं उसे क्या कहते हैं? अलंकार कहते हैं। शब्द और अर्थ की जो शोभा बढ़ाने वाले तत्व हैं उसे ही हम। तो बच्चों, इस कविता में जो है जो अलंकार आया है वह है अनुप्रास अलंकार। तो हम देखते हैं कि सबसे पहले ये जान लेते हैं कि अनुप्रास अलंकार किसे कहते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा बच्चों। तो जहाँ किसी वर्ण की आवृत्ति एक से अधिक बार होती है वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है।
अब यहाँ पर एक शब्द आया है आवृत्ति। तो आवृत्ति का क्या अर्थ होता है उसे हम जान लेते हैं। किसी वर्ण का एक से अधिक बार आना उसे कहते हैं आवृत्ति। जैसे हम उदाहरण लेते हैं, बहुत अच्छा एक फ़िल्म का गाना है बच्चों, जो कि आपको याद भी होगा। चंदा चमके चम चम चम, चीखे चौकन्ना चोर, चीटी चाटे चीनी चटोरा चीनी खोर। सुना है बच्चों आप सभी ने? अच्छा, सुना है। तो बताइए बच्चों कि जैसा कि हमने कहा था कि किसी वर्ण की आवृत्ति एक से अधिक बार होती है, वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। तो यहाँ इस में कौन से वर्ण की आवृत्ति एक से अधिक बार हुई है, बताइए। च, बिल्कुल बढ़िया। तो बच्चों देखा आपने यहाँ पर जो है च वर्ण की जो आवृत्ति है एक से अधिक बार हुई है, इसलिए यह जो है अनुप्रास अलंकार का उदाहरण है। आइए इस कविता के हम और भी दूसरी पंक्तियों को देखते हैं जिसमें अनुप्रास अलंकार के उदाहरण हैं। पुलकित पंख टूट जाएँगे, तो इस पंक्ति में जो है किस वर्ण की आवृत्ति हुई है? प वर्ण की आवृत्ति। तो पुलकित पंख टूट जाएँगे, यह अनुप्रास अलंकार की उदाहरण है। कनक कटोरी की मैदा से, तो इसमें कौन से वर्ण की आवृत्ति है बच्चों? का, बिल्कुल बढ़िया। इन पंखों की होड़ा होड़ी, इस कविता की पंक्ति में कौन से वर्ण की आवृत्ति हुई है? हा। चलिए बच्चों अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं तत्सम और तद्भव वाले शब्द। आपने इसके पूर्व के पाठों में भी देखा होगा, तो चलिए एक बार फिर से हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि तत्सम शब्द क्या है। तो किसी भाषा के मूल शब्द को तत्सम शब्द कहते हैं। ये शब्द संस्कृत भाषा से आए हैं तथा इनका हिंदी में हम ज्यों का त्यों जैसे का तैसा प्रयोग करते हैं, उसे कहते हैं तत्सम शब्द। अगला है तद्भव शब्द। संस्कृत भाषा के जिन शब्दों के रूप में कुछ परिवर्तन करके उनका हिंदी में प्रयोग किया जाता है, समय व परिस्थिति के अनुसार उसमें परिवर्तन करके उन्हें हम क्या कहते हैं, तद्भव शब्द कहते हैं। आइए हम इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। तो हम यहाँ पर इस उदाहरण को, क्योंकि आप इसे पूर्व के पाठों में भी पढ़ चुके हैं, तो हम इसको एक जोड़ी मिलाव के रूप में यहाँ पर आपके सामने ला रहे हैं, जिसमें आपको जोड़ी मिलाना है। तो तत्सम शब्द है बच्चों स्वर्ण। अगला है पंछी, पिंजर, श्वास, स्वप्न, आश्रय। ये सभी क्या है, तत्सम शब्द है, जो कि संस्कृत से लिया गया शब्द है, जो हम ज्यों का त्यों उपयोग करते हैं। अब दूसरी तरफ आपके है तद्भव शब्द। तो स्वर्ण का जो तद्भव शब्द होगा वह क्या होगा बच्चों? सोना। अगला है पंछी। तो पंछी का तद्भव शब्द क्या होगा बच्चों, जल्दी बताइए। पक्षी। अगला है पिंजर। तो पिंजर का तद्भव शब्द क्या होगा, जल्दी से देखकर बताइएगा। पिंजरा, बिल्कुल सही। अगला है श्वास। तो इसका तद्भव शब्द क्या होगा?
श्वास का सांस। और अगला तत्सम शब्द है स्वप्न। तो स्वप्न का तद्भव शब्द होगा, क्या होगा? सपना। और अगला है आश्रय। तो आश्रय का तद्भव शब्द होगा, क्या होगा आश्रय का तद्भव शब्द? क्या होगा? आसरा। चलिए बच्चों, अब हम आगे चलते हैं विलोम शब्द की ओर। विलोम शब्द आप सभी ने सुना होगा, तो बताइए बच्चों, किसे कहते हैं विलोम शब्द? किसी भी शब्द के विपरीत या उल्टा जो शब्द होता है, एक दूसरे के विपरीत जो शब्द होते हैं उसे क्या कहते हैं? विलोम शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर कुछ शब्द है बच्चों, देखिएगा। पुलकित, तो पुलकित का उल्टा क्या होगा? पुलकित का विलोम शब्द क्या होगा? दुखी, बिल्कुल सही। अगला है गगन, तो गगन का विलोम शब्द क्या होगा? धरा। अगला है मरना, तो मरना का विलोम शब्द क्या होगा? जीना। इसी प्रकार से अगला है बच्चों उन्मुक्त, तो उन्मुक्त का विलोम शब्द क्या होगा? परतंत्र। चलिए बच्चों, अब आपके लिए एक गृह कार्य है जिसमें कुछ आपको शब्द दिए गए हैं। उस सभी शब्दों को समाहित करते हुए आपको एक छोटी सी कविता अपने शब्दों में आपको तैयार करना है। ठीक है बच्चों? तो वो शब्द है ओरी चिड़िया, बारिश की बूंदें, तिनका तिनका, बंधन, आज़ादी के सपने, मस्त पवन, पानी, बगिया, हवा का झोंका, नीड़ और धरती। तो इन सभी शब्दों को समाहित करते हुए आप एक कविता का सृजन स्वयं से आप सभी कीजिए और उसके बाद इसे आप अपने विषय शिक्षक या अपने घर में आप माता पिता से इसकी जांच अवश्य करवाइएगा। धन्यवाद बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सभी ने इस कविता का आनंद लिया होगा।